मजदूर की मौत के मामले में परीज़न सहित भारते मजदूर संग ने कंपनी पर आरोप लगाया कंपनी के मैनेचमेंट ने मुईलिया से दूरी बनाई मंगलवार के शाम आईनोक्स विंड कंपनी में कारेरत मजदूर रेव सिंग की तबियत खराब होने पर उसका इलाज ठिकरी स्वासकेंदर पर कराने के लिए लाया गया इस दौरान उसकी मौत हो गई परिजनों का कहना है कि कंपनी दौरा पिछले चार माह से वेतन नहीं दिया जा रहा था जिसके चलते रेव सिंग अपना इलाज नहीं करा पा रहा था परिजनों ने कंपनी पर आरोप लगाते हुए कहा कि कंपनी दौरा मजदूरों का सोशन क्या ज़ा रहा है वो भारतिय मजदूर संग के विभाग संयूजक पंकच मलतारी ने बताया कि कंपनी को प्रशासनिक लोग चला रही है जिसके चलते मजदूरों की सुनवाई भी नहीं हो रही है इस संबद में ठिकरी थाना प्रभारी चगन सिंग भगेल ने बताया कि मजदूर रेव सिंग छुटी पर था एवं रिदय गती रुक ज़ाने से उसकी मौत हुई है फिलहाल कंपनी मैनेच्मेंट के लोगों को बुलाया गया है राहत राशी कंपनी के और से दी जाएगी बरुक फाटक से हर्शत सोनी के साथ निखिल अगरवाल की रिपोर्ट और ना हिलाज कर बाप आया और चक्कर उसको 10,000 रुपे की देकर इती सरी कर रही है और कंपनी के कुछ जिम्हेदार व्यक्ति बोल रहे हैं कि उसको छे महीने बाद या डेड़ महीने बाद दो महीने बाद यह पिमेंड मिल जाएगा वो पर आज तक पहले भी वरकरों की ज्री बॉर्कर की पहले भी मोत हूँ थी चार महीने पाँज मेने बेले और साल बर हो गया और उसको आज तक कुछ भी नहीं विला पांचे इन सी छूटी पर था और दस तरह तक आज तक कच शूटी डाला है उसको पता चला है कि एस्टेडी में पता चला था मैं साम को गया था वहां तो दोपर उखाना उना खाया साम को चाय भी किया चार बजे इसके बाद अचानक हाट अटक टॉटर के बदाने कि साब से हाट अटक आया उसको इसके हिसाब से उसका यह इस्तिती में हैं हम लोग बाउंसर नहीं है वो सेकूर्टी गार बढ़ाए हुए है वह सितना ही है ड्रेस बाउंसरों की पिन रखी मेडिया को भी जाने से रोह जाता है अक्सर मेडिया तो इसके पहले भी अंदर आई है इस कभी कभी बोलते नहीं है रात को भी भरती बात है मजबूर इनका आयनुक्स कंपनी का चुक्ति उट्टी पे थाओ और आस्पिटल में ट्वार है इसा इनको पते जला कि उसके मत हो गी है उसका पीम करवाया गया अब क्या किस कारण मरा है या कंपनी में क्या प्रॉब्लम कि बबात है कि